एक्टिंग तो इन्होंने हमेशा ही अच्छी की पर जब की दर्टी पिक्चर सभी की जुवाँ पर एक ही नाम आया कि सिल्क सी अभिनेत्री विद्या बालन सबसे बहतर विद्या बालन का जन्म एक जन्वरी सन 1978 में हुआ इलाका पुथम कुरुसी जो की पुथूर शहर में है ये केरला के पलककर डिस्ट्रिक का हिस्सा है इनके माता पिता यू तो तमीलियन है पिता पियार बालन और मा सरस्वती बालन हाला कि घर पे ये मल्यालम और तमिल में ही बात करते हैं विद्या बालन की बड़ी बहन प्रिया बालन एड़िटाइजिंग की दुनिया में काम करती हैं और अभिनेतरी प्रिया मनी इनकी कजन है। विद्या बालन का बच्पन मुंबई के चेंबुर इलाकर में पीता। सेंट आंथनी गर्ल्स हाई स्कूल में इनों ने पढ़ाई की और बच्पन से ही शवाना आजमी और माधरी दिख्षित के अभिने इने खासा मतासित किया। किरदार था राधिका का, सीरियल था हम पांच। जब ये अपनी मास्टर्स डिग्री कर रही थी, तब इने साउट के जबरदस सूपरस्टार मोहललाल के साथ एक फिल्म में साइन किया गया। फिल्म का नाम था चक्रम। हाला कि कुछ ऐसी दिक्कते आएं जिसकी वज़े से फिल्म का नर्मान रुख गया। कुछ लोगों ने तो यहां तक कह दिया कि विद्या बालन बुरी किसमत लेकर आई हैं। इनकी वज़े से फिल्म का नर्मान रुखा है। ऐसा कभी पहले नहीं हुआ। लिहाजा और भी साथ इंगिन फिल्म से इन्हें निकाल दिया गया। वैसे तो बहुत टेंशन चल रही है। अधारत फिल्म परनीता में इन्होंने मुख्य भूमिकाने भाई साथ में सेफ अली खान और संजदत भी थे। उसके बाद लगे रहो मुन्ना भाई में भी विद्या बालन नजर आई जिसमें इन्होंने एक रेडियो जॉक्री की भूमिकाने भाई थी। हर तरफ इनके अभीने की तारीफ हो रही थी। पर अभी भी वो मकाम दूर था जहां पर विद्या बालन सबसे आगे निकलने वाली थी। मिलन लूट्रिया ने वो फिल्म बनाई फिल्म थी दे डॉर्टी पिक्चर जिसके लिए कहा गया कि ये दक्षिन भारती आईटम गर्ल्स सिल्क स्मिता के जीवन व्याधारित है। दे डॉर्टी पिक्चर से विद्या बालन का ऐसा नाम हुआ कि सब मान गए कि खुल के अभीने करना इसे कहते हैं। उसी के साथ आई फिल्म कहानी। इन दोनों फिल्मों के सूपर हिट हो जाते ही विद्या बालन टॉप स्टार्ज बिगिनी जाने लगी। बहुत खुशी महसूस हुई, गर्व महसूस हुआ कि हम जो फिल्म बनाने चले थे, वो फिल्म हमने बनाई है। जहां एक तरफ सभलता इनके हाथ लग रही थी, वहीं दोसी तरफ प्यार भी इनके जीवन में आया। और जाने माने प्रोड्यूसर सिधार्थ रॉय कपूर के साथ इनकी शादी हुई। शादी मुंबई में ही हुई। यकीनन बड़ी अनोकी फिल्मों में ये नजर आएं। चाहे वो भूल भुलया रही कि नो वन किल जैसिका या फिर दे डॉर्डी पिक्चर और कहानी। लिद्या बालन ने जो मकाम हासल किया वो किसी और अभी नेत्री के लिए हासल करना नामुम्किन है। अगर अपने सपनों में विश्वास रखो तो पूरी काइनात जूड़ जाती है। आपके सपनों को साकार करने में। यकीनन विद्या बालन ने सूपर स्टार्डम हासल किया। थैंक यू मीदू पर गिविग नी इस ओनर। महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्ताने जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल एंड हिस्ट्री।